तो आज की वीडियो है स्विमिंग टिप्स बारिश बारिश में बढ़ाएंगे आज के लिए वह उनके लिए जिनको स्विमिंग आ जाती है जा फिर नहीं आती या बहुत डर लगता है बगरा सबसे पहले मैं एक चीज़ बताता हूं अगर आपको थोड़ी बहुत स्विमिंग आ गया कुछ प्रॉब्लम आ रही है जैसे कि पैर नीचे जा रहे हैं जहां हाथ चलाते चलाते पैर नहीं चल रहे हैं इन सब के बारे में बताने बाला हूं है ठीक है और बिगनर्स के लिए सब्सक्राइब करते हूं प्रैक्टिस वह भी सब्सक्राइब प्रैक्टिस करते हैं। Vacc कि हमारी माींड को एक चीज़ीं होती था दुन्हों चीज़ WARK करने की आदर हो जाएगी इसी तरह कोई वी चीज़ आप करती हो तो उसके साइव किरू करते यह नाख में पानी इसलिए त्रृत कर दोเรา कुंखे ऐसे जाएग इसके जो करते हैं Bel तरह आफ्षा और यहा अफिल तो आपनी में डर लगते हैं जुद्दिए ब्रेखिन की प्रेक्टिस करते ही नहीं हो जितने ज़ींग करों गया हुख आप यहां नीचे जाकि ब्रिखिन करके ऐसे बार वार करते ते दीप है आप यहां से ब्रीफिंग का अगर पानी में डर लगते तुर हो जाए तीसरा कि जिसको पानी से बहुत जाचा तर लगते हैं तो पहले सबसे पहले दीवार के डच्पॉर्ण पॉद्वल कि व ci है सुगुद तो निचे अफी में सब्सक्राइबह। आज सब्सक्राइब्स कर सकते होगा। स्पेस में चले जाओगे तो आपकी ग्रैविटी विल्कुल खतम हो जाते हैं तो यह सेम पानी में होता है पानी में काफी हद तक ग्रैविटी कम होती है ठीक है इसलिए हमारी बोड़ी है ऐसे असानी से दरूदर हो जाती है हम अलका अप उच्छ मारती है उपर अगर आपने स्पेस का फिल्ड लेना है थोड़ा सा तो आप पानी में कूद के स्विमिंग कर सकते हो ग्रैविटी खतम कर देता है ठीक है मलंकि ग्रैविटी काफी हत तक में खतम होती है पानी के नीचे अगर आप जितना घहरे में जाओगे उतुरेक घ्रैव्टी खतम होती जाईगी पानी को प्रइदर ऊदर हो सकते हैं कभी आप चेक करना कि इतनी कम ग्रैविटी होती है कि आप पानी में हलका सब उठा भी मारूगों नहीं आपकी बोडी ऐसे जाएगी उच्छे ना लगी सोच के दखो ठीक है उसके बाद जिसको बहुत पानी में इमेटर लगता है दिवा पानी के अंदर करके बाहर आजना एक सेकंड पट से बाहर आना ठीक है अगर आप अच्छे से फोलो करते हो तो आपका स्विमिंग सीखने में कितना टैम लगता है यह मुझे काफी कमेंट आते हैं स्विमिंग सीखने में बैसे दस दिन में थोड़ी बहुत करनी आ जाती है अगर आप उसको प्रैक्टिस करेंगे तो अच्छी आजाएगी पर जो बिल्कुल डेड़ है जिसको बिल्कुल कैशिंग भावर नहीं है तो वो 15 दिन में स्विमिंग सीखने जाता है उसके पांच दिन में स्विमिंग सीख सकते हो कोई इतना बड़ा नहीं है अगर आप पहले दिन जा रहे हो ब्रिफिंग कर रहे हो तो ब्रिफिंग को आपको सिर्फ उस दिन पूरे दिन ब्रिफिंग करनी है नेक्स्टे क्या करना है आपने ब्रिफिंग और फ्लोटिंग की प्रैक्टिस करनी है ठीक है उसके बाद आपने थर्ड दे क्या करना है ब्रिफिंग फ कि जब आओगे इस दिन में आओगे तो आपका कमल की अच्छे से हो जागा हैंड मूमन चलेगी पर इसमें वही दिक्कत आई कि मैंने स्टाडिंग में बता दी कि हाथ चल रहे हैं पैर नहीं चल रहे हैं पर जो आपने प्रैक्टिस करने हैं उसमें यह नहीं कि आप 10 गंटा पानी के अंदर कैमरा लेकर जाके दिखाय हूए हैं बाहर भी बताए हुए हैं बाहर कैसे प्रैक्टिस करने हैं तो आप इसली वह चीज कर सकते हो ठीक है तो यह बत्तों को दियाना कि जब मैं वीडियो बनाता हूँ उसके उपर आप एक चीज को गोर से देखके ना यही था कि आप जल्दी से मीं चिख ओगे ठीक है बाकी मेरी डिस्क्रेप्शन में वाटसब ग्रुप इंस्टागराम ग्रूप इंस्टागराम की आईडी और टिक्टों की आईडी खासकर टिक्टों के फोलो कर लेना थोड़ी ओर टेडियो वीडियो बना लेता हूँ और अगर फेस्बूक पेस्बेश फोलो करना तो वर्टसप ग्रूप अगर वाई चांस आप से नहीं जो आना हो रहा है तो कुछ टैंब बात कर लेना जापने दूसरे नमबर से कर लेना ठीक है और बस फाल तुके मैसे मड़ डालना ठीक है तो यह हो गया उसके बाद आपको बत किक तो ऐसे ऐसे करते रहते हैं जो आगे नहीं परते किक ऐसे पूरी मलकी फास्ट यह चीज हलका सा किक अपने आप इतनी फोल्ड होएगी इतनी फोल्ड ओटोमेटिक ही जैनुवन होईगी पर आपका कोशिश यही है कि आपने सिद्धी करके चलानी है किक तेज भी चलान सांस के प्रैक्टिस में होगी कैसे करते हैं फिर किक चलाना सांस लेना इससे आपको सीखने में असानी होगी तो अगर बढ़िया लगी है तो मेरे चैनल को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्काइब कर दो स्विमिंग टेक्निकल लब्ली मनी चैनल पर अगर आप मॉयल के जाव इसके अन्बोक्सिंग डालता हूं जैसके अभी लेटस मैंने नोट 10 की डाली हुई है उसके फंक्सिंस डाल हुए तो यह उस चैनल पर मैं डालता हूं तो फ्रैंस आई होब कि आपको स्विमिंग से डिलेटिव जो भी मैं आपको वीडियो बनाके देता हूं आपको अच् सब्सक्राइब वीडियो बनाई हुई है तो हर सीजन में मैं लगबग वही रहती है पर उसमें मैं मोटिवेट करता हूं तांजो आपको बढ़िया से बढ़िया कुंटेंट और बढ़िया से बढ़िया स्विमिंग आ जाए और स्पीड कैसे बढ़ा है यही मुझे काफी क अब पर वाहां से एक दो बबलिंग करके बापस पहुंचना और उसको टाम को तोड़ने अपस तेरा सेक्ड में पहुंच कर तो उसको और कम करना है 12 सेक्ड करना है इतना स्पीड मल की पूरी एफट लगा के 12 सेक्ड करना है यहाद रखना है कि पहले दिन आपका क्या यही चीज द्यार रखना किसी दिन आपने ज्यादा रोंड मारने हैं मल की जैसे की 120-220 ऐसे रोंड मारने है ठीक है और हफ्ते में दो बार जा तीन बार आप सप्रिंटे मार सकते हो जिसके कान आपकी स्पीड को फर्क पड़ेगा स्पीड आपकी बढ़ेगी ठीक है और ड बनानी है उनके लिए वीडियो हेल्फ फिल रही होगी कोशिश यह थी कि मैं जो बीगिनर के स्वार आते हैं उनके जवाब दे दू और अगर अच्छी लगी वीडियो लाइक कर दो जो तीन-चार बार बोल गया क्योंकि लाइक करने से क्या होता है कि हमें मोटिवेट मिलत त्यार देख तो बाइब फ्रैंस थैंक्यू बोचला वीडियो नेक्स वीडियो मिलें बहुत जल्दी और तब तक के लिए राइक करते हो अक्तूबर स्तंबर जीरो तक कहते हैं स्तंबर तीस तकी वीडियो आएगी उसके बाद पूल क्लोज हो जाता है फिर अगरे सीजन म खुलेगा पर लाइव संडे हम मिलते रहेंगे तो वाइफ रेंस समयर क्या रखेंगे स्विमिंटिक्स स्विमिंटिक्स कि यह उड़ी रहा अगर वीडियो अच्छी लगी हो अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक है थैंक्यू बहुत दा वीडियो